हेलो तो बच्चों, आज हमको बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखा जाता है। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे उन्हें भी फ़ायदा कुछ पहुंचे। इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी कहते हैं, जिसको S P D F से दर्शाते हैं। जैसे मैं बताता हूँ आपको केंद्रक बना के, ये हमारा नाभिक है और इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन गति करते हैं। इसके बना लो, कॉपी कॉपी उठा लो जब बनाओ। ये दो हो गए और एक और बनाओ। ये ऊपर जहाँ कम पड़ रहा है इसलिए थोड़ा छोटा बन गया, नहीं पर ज़रूरत नीचे की है, ज़्यादा बड़ी, नीचे बढ़िया बना लो। तो इसमें पहले नाभिक में एस में प्रवेश करेगा इलेक्ट्रॉन, फिर एस पी डी में करेगा और फिर एस पी डी और फिर करेगा एस पी डी एफ। ये एक और बना रहा हूँ, इसमें एस पी डी एफ लिखा जाएगा। एस पी डी एफ, और इसमें चार होता है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जिसको हम के एल एम और एन से दर्शाते हैं। चलो एस पी डी एफ के मान देख लो। जो एस का होगा वो ज़ीरो होगा, ये पहली कक्षा में होगा, यह दूसरी कक्षा में होगा और यह तीसरी कक्षा में होगा। और अधिकतम इलेक्ट्रॉन, यह अधिकतम इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि एस पी डी एफ में कितने इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। तो एस पी डी एफ, एस में दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, पी में छः, डी में दस और एफ में चौदह। इससे ऊपर नहीं जाएगा, नीचे भले ही आ जाए। जीरो से लेके दो तक की होगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा, और पी में छः तक, इससे ऊपर नहीं जाएगा। चलो एक तालिका बना लो जिससे इसका भरने का तरीका आपको पता चल जाएगा। एक एक लाइन छोड़ के सात तक लिख लो।
अब जो एक को छोड़ दो, दो दूसरे से शुरू करें सात तक। अब दूसरे को छोड़ दो तीसरे से शुरू करें सात तक। और अब तीसरे को छोड़ दो चौथे से शुरू करें सात तक। और सॉरी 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 ये छः ऊपर था, हाँ सही है, ऊपर छः यहाँ लिख दें और सात यहाँ। तो पहला कोष था एस, तो एस में जाएगा, शुरू का एस, और दूसरा डी था, वो टू पी, टू पी था, जैसे कि एस पी था, S D P, S P D था और फिर spdf था। तो इसी प्रकार लिख दीजिए। आपको इनके मान दिखाए थे हमने, ये जो लिखा है ये वही है। इसके हमने मान बताए थे कि एस में दो जाएंगे तो इस दो कर लो, एस की पावर दो हो चुकी है, four S two, five S two, six S two, seven S two. और पी में अधिकतम इलेक्ट्रॉन छः जाएंगे, two P six, three P six, four P six, five P six, six P six, seven P six. और डी में टेन जाएंगे, दस, three D ten, four D ten, five D ten, six D ten, seven D ten. तो इसमें चौदह जाएंगे, एफ चौदह, एफ चौदह, एफ चौदह, एफ चौदह। जो इसमें इलेक्ट्रॉनों का आवागमन होगा वे इस प्रकार होगा। आपको किरी खींच के दर्शा लेना है कि थोड़ी तिरछी किरी खींचना है इसमें। ये इस पर से प्रवेश करेगा और इस रुख को चलेगा। और इधर से होते हुए बाहर निकल जाएगा। आगे संभावना है कि आठ आठ उपकोष खोजे जा सकते हैं। उदाहरण के लिए सी, वो कार्बन ले लो, कार्बन का परमाणु क्रमांक छः होता है, one S two, two S two. यहाँ से देखो ये इस तरह भरा जाएगा, पहले वन एस टू, फिर टू एस टू, फिर two P six, two S two, two P six. यहाँ आएगा दो, परमाणु क्रमांक छः है ना, कम भले ही हो जाए पर अधिकता नहीं होनी चाहिए।
इसका होगा इसके अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन दो है जिसका जोड़ा नहीं बनता। अब जब सोडियम का ले लो, one S two, two S two, two P six, three S one, three S one. इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक है क्योंकि एक की कमी है ना। एस वन पे एस टू होता तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन शून्य होते हैं। बेरिलियम का ले लो, one S two, two S two, इसकी कक्षा स्थायी है, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो स्टूडेंट प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी मेहनत को ना रखें और शेयर ज़रूर करें जिससे अगले बच्चों का भी फ़ायदा हो। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज्ञा दीजिए, अगली वीडियो में मिलते हैं।